Hello friends, I am Vivek and you are watching vn tutorial, जहां पे हम सीखते हैं इंग्लिश के हर मुश्किल से मुश्किल लेसन को बड़ी ही आसानी से। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे use के सारे यूजेस को उसके करेक्ट pronunciation और examples के साथ। और अगर आप मेरे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इसी प्रकार के वीडियोस को लगातार देखने के लिए आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर उसे ऑल नोटिफिकेशन पे सेट करें ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स आप तक लगातार पहुंचते रहें। Look at the board, मैंने use के सारे यूजेस को बोर्ड पे लिखा हुआ है। इसे मैं आज आपको बारी-बारी से स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा विद examples. तो इसे अच्छे ढंग से समझने के लिए वीडियो को पूरा देखें अंत तक। इस वीडियो की शुरुआत में हम सबसे पहले use को एक वर्ब की तरह सीखेंगे और जब ये एक वर्ब की तरह आता है तो इसको हम प्रोनाउंस करते हैं use, use, जिसका मतलब होता है प्रयोग करना। चूंकि ये भी एक वर्ब है तो हम अन्य वर्ब की तरह इसके भी पांचों फॉर्म्स को use करते हैं, जैसे use, used, used, using, uses. और इसे हम modal auxiliary verb के साथ भी use करते हैं, जैसे will, shall, can, could, should, must, may, might, would, ought to. तो इस प्रकार से हम use को वर्ब की तरह use करते हैं। Look at the example. I use white board marker to write on the board. मैं बोर्ड पे लिखने के लिए व्हाइट बोर्ड मार्कर का प्रयोग करता हूं। दूसरा है ही यूजेस स्मार्टफोन, वह स्मार्टफोन का प्रयोग करता है। Next, she used wooden chair to sit. वह लकड़ी के कुर्सी का इस्तेमाल करती थी बैठने के लिए। Next is I don't use book to teach my students. मैं अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने के लिए बुक का प्रयोग नहीं करता। और जो आखिरी एग्जाम्पल है, how do you use washing machine. आप वॉशिंग मशीन का प्रयोग कैसे करते हैं। तो आपने देखा कि हम वर्ब की तरह use को use करते हैं अपने स्पीकिंग और राइटिंग में। लेकिन जब हम use को एक नाउन की तरह use करते हैं तो इसका pronunciation होता है use, use, और इसका मतलब होता है किसी वस्तु का प्रयोग या किसी वस्तु का लाभ या फायदा और किसी वस्तु के प्रयोग का उद्देश्य। Look at the example.
There is use of computer everywhere, computer का प्रयोग हर जगह पे होता है। दूसरा है it's no use studying for an exam at the last minute, exams के लिए आखिरी मिनट में पढ़ाई का कोई लाभ या फायदा नहीं होता। See one more example, the machine has many uses, machine के कई प्रयोग होते हैं। तो अभी आपने देखा कि किस प्रकार से हम use को एक नाउन की तरह अपने सेंटेंस में use करते हैं या फिर कर सकते हैं। use को एक वर्ब और नाउन की तरह सीखने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं use से ही बना अपना अगला वर्ड, वो है used, जो कि एक एडजेक्टिव है और इसका pronunciation है used, used, और इसका मतलब है पुराना या इस्तेमाल किया हुआ, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे सेकेंड हैंड। एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे used कार यानी कि पुराना car, second hand car. Used cell phone यानी कि पुराना सेल फोन, और हम इसे कह सकते हैं सेकेंड हैंड सेल फोन। अगला है used बाइक यानी कि पुराना बाइक यानी सेकेंड हैंड बाइक। तो हम इसी तरीके से हर उस ऑब्जेक्ट के लिए, हर उस चीज़ के लिए हम used का प्रयोग कर सकते हैं जो पुराना है, जिसे किसी और ने पहले इस्तेमाल ऑलरेडी किया हुआ है। See the example, he has bought a used car, उसने एक पुराना सेकेंड हैंड कार खरीदा है। I don't want to buy a used bike, मैं used बाइक यानी कि पुराना सेकेंड हैंड बाइक खरीदना नहीं चाहता। She had a used phone, उसके पास एक पुराना फ़ोन था यानी कि सेकेंड हैंड फ़ोन था। Don't buy a used book, आप used बुक यानी कि सेकेंड हैंड बुक मत खरीदो। She has gifted me a used pen, उसने मुझे एक पुराना यानी कि सेकेंड हैंड पेन गिफ्ट किया है। यहाँ पे पुराना का मतलब ओल्ड से नहीं है, यहाँ पे पुराना का मतलब है जो ऑलरेडी used किया जा चुका है, इस्तेमाल हो चुका है। तो आपने देखा कि हम कैसे used को एक एडजेक्टिव की तरह use करते हैं जिसका मतलब होता है पुराना यानी कि सेकेंड हैंड। Used को एक एडजेक्टिव की तरह सीखने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं used to को, जो कि एक semi modal verb है। इसका pronunciation है used, used, और इसके बाद जो टू आएगा हम इसे पढ़ेंगे टू या फिर ट। तो कुल मिला के हम इसको पढ़ेंगे used to या used. इसका मतलब होता है पास्ट में किसी की आदत या अवस्था को बताना। तो जब हमें पास्ट में किसी की आदत या अवस्था को बताना हो तो वहाँ पे used to का प्रयोग करेंगे। Look at the formula, सब्जेक्ट यानी कि जिस किसी की हम आदत को बता रहे हैं उसके लिए हम सब्जेक्ट यानी कि वही हमारा सब्जेक्ट है उसको use करेंगे और उसके बाद use to और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी कि बेस फॉर्म use करेंगे और फिर ऑब्जेक्ट या अदर का use करेंगे। Look at the example, early man used to kill animals for food. Early man यानी कि आदि मानव। आदि मानव आप जानते हैं, आदि मानव एनिमल्स की हत्या करते थे यानी एनिमल्स को मार डालते थे भोजन के लिए। दूसरा एग्जाम्पल है, I used to play hide and seek in childhood. बचपन में मैं हाइड एंड सीक यानी कि आंख मिचौली का खेल खेलता था। आपने भी खेला होगा और शायद खेलते भी होंगे। Look at the next example, she used to be a topper student in the class. वो क्लास में एक टॉपर स्टूडेंट हुआ करती थी। Next example is he used to have a car. उसके पास एक कार हुआ करता था जो अब नहीं है। There used to be a neem tree in my courtyard. मेरे आंगन में एक नीम का पेड़ हुआ करता था जो अब नहीं है। तो यहाँ पे आपने देखा कि used to के प्रयोग से हम पास्ट की हैबिट या पास्ट की अवस्था को बताते हैं। और एक बात का ध्यान रखेंगे, used to का प्रयोग हम प्रेजेंट में या फिर फ्यूचर में कभी नहीं करते आदत बताने के लिए। इसका use हम सिर्फ और सिर्फ पास्ट में करते हैं किसी की हैबिट या स्टेट को बताने के लिए। हम used to का नेगेटिव बनाते वक्त used to के साथ नॉट लगा सकते हैं या फिर used के साथ नॉट लगा के फिर हम टू बोल सकते हैं, और दोनों के साथ हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म use करते हैं। ये एक फॉर्मल use है, लेकिन इनफॉर्मल इंग्लिश में हम did not का use करके उसके बाद हम used to और या फिर used to, ये दोनों ही एक्सेप्टेबल है, हम use कर सकते हैं, और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जो कि एक इनफॉर्मल use है। तो जब हमें फॉर्मल use करना हो तो हम use to not या फिर use not to का use कर सकते हैं, लेकिन जब हमें इसे इनफॉर्मल तरीके से use करना है तो वहाँ पे did not और used to या फिर used to का प्रयोग कर सकते हैं। Look at the example, I used to not listen to classical music या फिर I used not to listen to classical music या फिर I did not use to listen to classical music. ये तीनों का एक ही मतलब है कि मैं क्लासिकल म्यूजिक नहीं सुना करता था। तो इसी प्रकार से हम used to not और use not to और did not use to की मदद से used to का नेगेटिव बना सकते हैं। Use के मोस्ट पॉपुलर यूजेस को सीखने के बाद अब बारी है use के उस मोस्ट इंपॉर्टेंट use को जानने का जिसको बहुत कम लोग जानते हैं या फिर use करते हैं, और वो है Be used to, get used to और become used to, ये तीनों एक ही हैं, तीनों एडजेक्टिव है, बट तीनों में एक थोड़ा सा अंतर है, वो मैं आपको अभी बताऊंगा। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले be used to को, और इसके बाद हम समथिंग का प्रयोग करेंगे, यानी किसी चीज़ का प्रयोग करेंगे, और इसके बाद या तो फिर हम डूइंग समथिंग यानी किसी एक्शन की बात करते हैं तो वो हम use कर सकते हैं। अब समझते हैं कि यहाँ पे be used to का मतलब क्या है। जब हम किसी चीज़ से परिचित होते हैं, उससे वाकिफ़ होते हैं, उसके आदी होते हैं या फिर अभ्यस्त होते हैं, या यूँ कहें वो चीज़ हमारे लिए नई नहीं होती, तो वहाँ पे हम be used to का use करते हैं। उसी प्रकार से जब हम किसी एक्शन को, काम को करने के अभ्यस्त होते हैं, उससे वाकिफ़ होते हैं, तो वहाँ पे हम use करेंगे be used to का। अब देखते हैं बी एक वर्ब है, लेकिन जब हम प्रेजेंट में इसका use करेंगे तो हम be used to को कहेंगे is am are used to, और इसी को हम पास्ट में कहेंगे वॉज वर used to, और पास्ट पार्टिसिपल में been used to. Look at the example, I am used to speaking English, मुझे इंग्लिश बोलने की आदत है या फिर मैं इंग्लिश बोलने का आदी हूँ। दूसरा है the poor are used to poverty, गरीबों को गरीबी की आदत होती है। Next is she was not used to the environment of village, उसे गांव के माहौल की आदत नहीं थी या फिर वो गांव के माहौल के हिसाब से अभ्यस्त नहीं थी। Next is you are used to my teaching style, आपको मेरे टीचिंग स्टाइल की आदत पड़ चुकी है या फिर आप मेरे टीचिंग स्टाइल के आदी हो चुके हैं। तो अभी आपने देखा कि मैं यहाँ पे be used to की मदद से किसी चीज़ के प्रति जब आप अभ्यस्त हैं, उससे परिचित हैं, वो चीज़ आपके लिए नई नहीं रह गई है, तो यहाँ पे इससे सेंटेंसेस बना सकते हैं। लेकिन जब हम चेंज ऑफ स्टेट यानी कि चेंज ऑफ कंडीशन की बात करेंगे तो वहाँ पे be used to के बदले हम get used to का use करेंगे और become used to का use करेंगे। Look at the example, you will soon get used to speaking English, आपको बहुत जल्द इंग्लिश बोलने की आदत पड़ जाएगी। दूसरा है little by little he became used to his new school, Aahista Aahista धीरे धीरे उसे उसके नए स्कूल की आदत पड़ गई, उसे वो वाकिफ़ हो गया। तो यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि जब हम एग्जिस्टिंग कंडीशन की बात करेंगे, मौजूदा अवस्था की बात करेंगे, तो be used to का प्रयोग करेंगे। लेकिन जब हम कंडीशंस में बदलाव की बात करेंगे तो वहाँ पे get used to या become used to का use करेंगे। I hope आपको use के ये सारे यूजेस बहुत ही अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बस अब आप इन्हें खूब प्रैक्टिस करें और अपने स्पीकिंग और राइटिंग को चार चांद लगाएं। जल्द मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक आप इसे प्रैक्टिस करते रहें। Take care, bye bye.